हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब then है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, हम में से कभी कोई नहीं जाना चाहता अस्पताल, मगर हमारी लापरवाही कहिए या फिर हमारी मजबूरी कहिए कि हमें नॉलेज नहीं है, जिसके कारण हम अपना पूरा प्रिकॉशंस नहीं ले पाते हैं, प्रॉपर केयर नहीं ले पाते हैं, नेचुरल तरीके से जी नहीं पाते हैं, जिसके कारण बार बार छोटी दवाई से जो बात शुरू होती है वो ऑपरेशन टेबल तक जा पहुंचती है। आज मैं दोस्तों आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो किस तरीके से हमारे ऊपर असर डालता है और हमारा जो पेशाब संबंधी समस्या शुरू हो जाती है और मेल जो होते हैं इससे कैसे सफ़रर होते हैं, इसके कारण उन्हें सर्जरी फेस करना पड़ता है और एक बार अगर सर्जरी करा लेते हैं फिर बार बार करानी पड़ती है। पचास वर्ष से ऊपर के जो आयु के पुरुष हैं, मेल हैं, उनके लिए बहुत बड़ी एक खतरा है। इस बीमारी को बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेशिया यानी बी पी एच के नाम से जाना जाता है। मैं आपको एक पेशेंट के बारे में बताना चाहता हूं जिनकी उम्र लगभग सत्तावन अट्ठावन के आसपास था और जब उनको इस बीमारी के बारे में पता चला तब उन्होंने हमारे पास आए हुए थे, तो उनकी जो पूरी केस हिस्ट्री है वो आपको मैं बताना चाहता हूँ। उन्होंने पहले अपने पेशाब करने का जो पैटर्न है उसमें थोड़ा सा बदलाव महसूस किया। उन्होंने जो शेयर किए कि मुझे कुछ हफ्तों से पाँच छः बार पेशाब करने के लिए रात को उठना पड़ता था। ब्लैडर भरा हुआ होने के बावजूद मुझे पेशाब करने में परेशानी आती थी और क्या होता था, बार बार शौचालय जाने के बाद भी मैं पूरी तरह से पेशाब नहीं कर पाता था, जिससे मैं पूरे दिन बेचैन रहता था। परिस्थितियां गंभीर तब हो गई जब बहुत जोर लगाने पर भी पेशाब नहीं कर पाता था, यानी पेशाब तो है, यूरिन तो है ब्लैडर में, मगर वो निकल नहीं पाता था बाहर। ब्लैडर मूत्र से भर जाने के कारण तीन चार घंटे के अंदर पेट के निचले हिस्से में दर्द भी दोस्तों होने लगता था। ये उनकी शेयर किया हुआ बात है। तो ये सारी बातें सुनने के बाद मैं अपनी जो जांच है वो किया फिजिकली, मगर फिर इसके सही प्रोफेशनल का सलाह लेते हुए इनका शारीरिक जांच भी कराया गया। इसमें एक जो जांच था वो था डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन यानी D R E. D R E क्रिया करने पर उनका पता चला कि प्रोस्टेट में मध्यम श्रेणी का सूजन है। अल्ट्रासाउंड के बाद पता चला कि इनका जो प्रोस्टेट का आकार है वो लगभग साठ सी सी के आसपास हो चुका है, जबकि आमतौर पर तंदुरुस्त जो पुरुष होते हैं, मेल होते हैं, उनका प्रोस्टेट लगभग पचास सी सी का आकार होता है। जिन पुरुषों को पेशाब करने में परेशानी होती है, इसका जरूर अलग अलग तरीके से जांच करानी चाहिए, ऐसा विशेषज्ञ कहते हैं। इसमें एक टेस्ट है post void residual urine volume क्रिया उसको कहते हैं। इस क्रिया में ब्लैडर में बचे हुए पेशाब का माप लिया जाता है ताकि पता चल सके इसमें यूरिन रिटेंशन कितना रहता है। इन पुरुषों में हम यूरोफ्लोमेट्री क्रिया भी करते हैं ताकि हमें उनके पेशाब की प्रवाह और बल का पता चल जाता है। ऐसा प्रोफेशनल पूरा गाइड करते हैं और इसी तरीके से प्रॉपर टेस्ट होता है। सही जांच के लिए और भी एक टेस्ट होती है, प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन यानी पी एस ए। रक्त जांच भी किया जाता है। पी एस ए एक पदार्थ है जो प्रोस्टेट ग्रंथि में पाया जाता है। जब प्रोस्टेट में बढ़त होती है तो खून में पी एस ए का मात्रा बढ़ जाता है। शरीर में अगर पी एस ए की मात्रा असामान्य पाया जाता है तो प्रोस्टेट कैंसर का भी खतरा हो सकता है। दोस्तों, ये सारी जानकारी आपको इसलिए दे रहा हूं कि आप थोड़ा सा नॉलेज अपना बढ़ाएं और हर रोज आप प्रोस्टेट के ग्लैंड का एक्यूप्रेशर पॉइंट अगर दबाते रहोगे पेशाब करते समय और अलग अलग टाइम में भी दिन में पाँच छः बार, तो दोस्तों उसके साथ साथ यूरिनरी ब्लैडर, किडनी सब मिला के पॉइंट जैसे मैं कई वीडियो में बताया हूँ और मेरे किताब my health in my hand, इसमें पूरी जानकारी फोटो के साथ, कैसा उसका संरचना है, कैसा उसका इलाज अपने घर में कर सकते हो, HOME REMEDIES आयुर्वेद के माध्यम से कैसे कर सकते हो, घर में छोटी छोटी नुस्खे कैसे अपना सकते हो और हर रोज एक्यूप्रेशर का पॉइंट देख के किताब से कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो, एक गाइडलाइन आपको देता हूं, आज भी दे रहा हूं दोस्तों। करना आपका फर्ज बनता है और बताना तो मैं चालू रखा हूं, आगे भी दोस्तों ये चलता ही रहेगा सिलसिला, मगर प्रयोग तो आपको करना है। बड़े मुसीबत से अगर बचनी है तो तुरंत बिना लेट किए आज और अब भी ऑनलाइन अमेज़न से हमारी इतनी वैल्यूएबल किताब my health in my hand उसको मंगवाइए और फिर व्हाट्सएप करके अपनी समस्या लिख के भेजें, जिससे कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ से प्रेस्क्रिप्शन पॉइंट्स वगैरह का भेजा जा सके, गाइड किया जा सके, जिससे बड़ी मुसीबत से दोस्तों आप लोग बच पाओगे। दोस्तों एक चीज याद रखो, अगर प्रोस्टेट ग्लैंड आपका बढ़ जाता है, ये आपका यूरिन के फ्लो को रोकता है, तो आपका किडनी का खतरा दोस्तों बढ़ जाता है, क्योंकि बार बार किडनी पे दोस्तों प्रेशर बनेगा। इसलिए डॉक्टर किडनी जांच भी करवाते हैं, किडनी फंक्शनल टेस्ट भी दोस्तों करते हैं। इसलिए मैं पॉइंट भी जब कहता हूं तो पॉइंट नंबर छब्बीस, पॉइंट नंबर अट्ठारह, पॉइंट नंबर ग्यारह मिला के कहता हूं कि तीनों को आप एक साथ में स्टिमुलेट करो, तभी दोस्तों आपको लाभ होगा। इसके साथ साथ ब्रेन का एक से पांच नंबर तक का जो पॉइंट को उसको भी स्टिमुलेट करनी चाहिए कि ब्रेन बेहतर कमांड दे सके आपका काम को सुचारू रूप से करने के लिए। दोस्तों प्रोस्टेट है क्या और जब ये बढ़ता है तो उसका कारण क्या है और किस तरीके से बढ़ता है, ये जानकारी भी देता हूं। प्रोस्टेट एक अखरोट के आकार की ग्रंथि है जो ब्लैडर के निचले हिस्से में होता है और मूत्र मार्ग को चारों तरफ से घेर के रखता है। वो सीमेन में जाने वाले रस को बनाता है, ये होता है उसका मेन काम, इसलिए मेल के अंदर ही होता है ये चीज। यह ग्रंथि सिर्फ पुरुषों में पाया जाता है और जीवन भर बढ़ता रहता है, परंतु जब वह बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो मूत्र मार्ग पर दबाव डालना शुरू करता है। इसलिए मैं कहता हूं, जब हर रोज आप किसी भी उम्र में हो, अगर अपना प्रोस्टेट पॉइंट को दबाते रहोगे, क्लैपिंग थेरापी अलग अलग तरीके से जो बताता हूं उसको करते रहोगे, अपना ब्लैडर पॉइंट दबाते रहोगे, अपना इन्फेक्शन इन्फ्लेमेटरी जो पॉइंट है उसको आप दबाते रहोगे, तो दोस्तों ये उतना नहीं बढ़ेगा जिससे कि आपका यूरिन पास होने में कभी भी दिक्कत आएगी। बहुत ज्यादा अगर ये बढ़ता है तो मूत्र मार्ग पर दबाव डालने लगता है और पेशाब की जो धारा है वो रुक जाता है। दोस्तों इस बात को ध्यान में रखिए। आपको अगर बार बार पेशाब करने में कष्ट होती है, तकलीफ होती है और आपका पेशाब निकलने में बहुत ज़्यादा आपको जोर लगाना पड़ता है, तो जानिए आपका प्रोस्टेट ग्लैंड एनलार्ज हो रहा है। बहुत सारा दोस्तों कारण तो पता नहीं है, मगर कहते हैं हार्मोन के चेंजेस के साथ साथ पुरुषों के अंदर ये चीज़ें बढ़ना शुरू हो जाता है। इसमें खास करके पुरुषों में पाए जाने वाले हार्मोन टेस्टोस्टेरोन का भी बहुत ज़्यादा हाथ है, ये बात को भी ध्यान रखिए। बाकी बहुत सारा कारण है जो पता अभी तक भी नहीं चला है। कई लोग बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि जो प्रोस्टेट कैंसर वगैरह उनके दिमाग में रहता है, तो जब भी प्रोस्टेट बढ़ता है इस तरीके से पेशाब वगैरह रुकने लगता है, तो वो घबराते हैं और कहते हैं कहीं कैंसर तो नहीं हो गया। दोस्तों अगर ये बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है तभी ये खतरा भी बढ़ने लगता है। आप रेगुलर ACUPRESSURE दें, आपको तुरंत लाभ होगा, इसकी गारंटी मैं आपको देता हूं। आज और अभी का भी आप ACUPRESSURE का पॉइंट आप शुरू करें। मेरा जो ACUPRESSURE का पॉइंट मैंने दिखाया हूं कई वीडियो में, बल्कि तीन चार वीडियो इस पर अपलोड किया हूं, आप इसको सर्च करें यूट्यूब से, doctor Darbesh acupressure prostate video, doctor Darbesh prostate video, इस तरीके से सर्च करोगे तो मैं अपने हाथ से करके भी दिखाया हूं बार बार। इस तरीके से आपको पॉइंट दबाना है। अगर एक बारी दोस्तों प्रोस्टेट आपकी बढ़ गई है, एनलार्ज हो गई है, डॉक्टर ने जांच करके जान लिया, आपको बता भी दिया, रिपोर्ट भी आ गया, तो तीन चार काम तो आप बिल्कुल मत करना। एक, भारी सामान कभी भी मत उठाना। बाई चांस आपकी सर्जरी भी हो गई है तब भी दोस्तों ये चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ में जाना, बहुत ज़्यादा पब्लिक टॉयलेट इस्तेमाल करना, बस में ट्रेन में सफ़र करना, ये सबको थोड़ा से कम कर लें, इससे बचें दोस्तों। और वजनदार सामान तो बिल्कुल दोस्तों नहीं उठानी चाहिए। खान पीन में आप तेल मसाला बिल्कुल जीरो कर दें, रोक लें। नमक और शुगर ये सब कुछ दोस्तों आपको रोकना ही पड़ेगा। पाँच दस परसेंट के आसपास ही आप इसका इस्तेमाल करें। तला हुआ चीजें, सिगरेट, तंबाकू, शराब, जीरो, जीरो मतलब जीरो, लेना नहीं है। बल्कि यहाँ पे सलाह क्या दिया जाता है ना, आप रात में SAUNF कम से कम दो तीन चम्मच चार चम्मच SAUNF को आप कांच के बर्तन में भिगो के सुबह उठ के इसको थोड़ा उबाल लें, फिर उसके बाद ठंडा कर दें, SAUNF को ठंडा कर दें। और जब आप इसको SAUNF को उबालते हो तो जो CHOTI ELAECHI होता है, CHOTI ELAECHI इसमें दो कम से कम डाल के, कूट के डाल के इसको उबालें। यानी SAUNF और CHOTI ELAECHI इसको दोनों को आपको मिला के उबालनी है और ठंडा पूरा बिल्कुल ठंडा होने दें, नॉर्मल होने दें, और फिर अपना इसको एक गिलास आप सुबह सुबह पिए, बहुत लाभ होगा आपको। इसके साथ साथ आप हेल्दी फूड दोस्तों हमेशा लें, जिसमें मोटापा आपका कम हो सके, पेट आपका जो बढ़ा हुआ पेट है, तोन है, वो दोस्तों कम हो सके, क्योंकि मोटापे से दोस्तों प्रोस्टेट का आकार भी बढ़ सकता है। रोज ताजी हरी सब्जियां दोस्तों सेवन करें। और तो और लाल मांस को आप पूरा अवॉइड करें। अलग अलग तरीके से नशा लेने की आदत है, बिल्कुल दोस्तों उससे तो आपको परहेज करना ही करना है। दोस्तों और एक दो जो AYURVEDIC का आपको टिप्स देता हूं, दूध के साथ हल्दी और SILAJIT का अगर सेवन करते हो, खास करके रात के समय खाना खाने के बाद, रात में जिनकी आदत है दूध और हल्दी पीने की, उसमें थोड़ा सा SILAJIT भी मिला लीजिएगा। इसको एक गिलास अगर आप पीते हो तो आपका प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो दोस्तों हेल्दी रहता है।
इसके साथ साथ आप हफ्ते में एक बार या दो बार दलिया, खास करके जो जौ की दलिया होती है, इसका सेवन दोस्तों आपको करना चाहिए। ये जो दो चीज है, इससे आपको हेल्दी रखने में आपको हेल्पफुल होगा आपके प्रोस्टेट ग्लैंड को। क्लैपिंग थेरापी आप जरूर करें। मेरी क्लैपिंग वीडियो को आप देख लीजिए यूट्यूब से, उसमें आपका जो ताली है वो पाम को तो लगाया जाता है, पाम के नीचे जो रिस्ट का पार्ट है वो रिस्ट में ही हमारा सारा सेक्स ऑर्गन होता है, इंक्लूडिंग प्रोस्टेट। ग्यारह नंबर पॉइंट भी वहीं पे होता है। तो आप अगर वहां ताली लगाते हो पांच मिनट सुबह, पांच मिनट शाम, तो दोस्तों आपका यूरिनरी ट्रैक्ट, यूरिनरी ब्लैडर और आपका प्रोस्टेट ग्लैंड आपका हेल्दी रहेगा और एक्टिव रहेगा, कार्यक्षम रहेगा। जो समस्या है दोस्तों वो भी ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ जो SAUNF का पानी के बारे में दोस्तों आपको बताया, CHOTI ELAECHI मिला के इसका प्रयोग तुरंत शुरू कर लें, जिससे कि आपको इसका बेनिफिट भी दोस्तों पहुंचे। पेट आपका जितना कम हो जाएगा उतना आपके लिए अच्छा है। मेरी ब्रीदिंग टेक्निक्स जो है, हाथ की मुट्ठी बंद करते हुए सांस लेना, पेट को अंदर खींचना, दो तीन सेकंड रोकना, फिर सांस को बाहर निकालते हुए हाथ की मुट्ठी खोलते हुए पेट को बाहर लाना। इसको अगर आप सुबह दो सौ बार कर लेते हो, शाम एक सौ बार कर लेते हो दोस्तों, आप एक से दो महीने के अंदर देखिएगा आपका जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो लगभग आधा उसका जो इन्फ्लेमेशन है कम हो जाएगी। बाकी ACUPRESSURE का पॉइंट वगैरह दे के जो आयुर्वेद का उपचार बता रहा हूं उसको करके और मेरी किताब का हेल्प लेके आप बहुत हद तक इसको ठीक कर सकते हो, कामयाबी के साथ अपने सर्जरी को दोस्तों रोक सकते हो। वजनदार भारी सामान मत उठाना और आप कोशिश करें कि नारियल का पानी जो है हफ्ते में दो या तीन बार आप इसको ले लें, इससे आपको दोस्तों जबरदस्त बेनिफिट होगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा। फिर कोई नई और अच्छी वीडियो दोस्तों लेके आऊंगा, तब तक विदाई दें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज ACUPRESSURE, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरबेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ छब्बीस घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ डीवीडीज एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर खरीदने के लिए उपलब्ध है।
My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा एक सौ एक बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पे उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, डीवीडीज तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।